दोस्तों, हम सभी ने अपने आसपास जानवर तो बहुत से देखे हैं और उनके बारे में बचपन से जानते हैं, जिनके बारे में हमें बचपन में स्कूल की किताबों में पढ़ाया गया है, जैसे हाथी, घोड़ा, शेर, गाय और कुत्ते। पर क्या आपको पता है इस पृथ्वी पर ऐसे अनोखे और अजीब जानवर भी पाए जाते हैं जिनके बारे में बहुत ही कम लोग जानते हैं, जिन्हें हमने आज तक देखा तक नहीं है, ना किताबों में, ना टीवी पर, ना मोबाइल पर, क्योंकि यह बहुत ही दुर्लभ और ख़तरनाक जानवर होते हैं जो घने जंगलों या गुफाओं में पाए जाते हैं। तो दोस्तों, तैयार हो जाइए, आज हम आपको ऐसे ही अत्यंत दुर्लभ और अजीब दिखने वाले दस जानवरों के बारे में बताने जा रहे हैं। तो आइए चलते हैं अमेजिंग और साइंटिफिक फैक्ट के सफ़र पर। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी से अनुरोध है कि अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो वीडियो के नीचे दिख रही लाल रंग की सब्सक्राइब बटन को दबाना ना भूलें। फैक्ट नंबर दस, पिंक फेरी अर्माडिलो। चूहे के आकार का यह दुर्लभ जानवर पिंक फेरी अर्माडिलो है, जो बहुत ही अजीब दिखता है। ऐसा लगता है उसकी पीठ पर पिंक कलर का कवच ऊपर से लगाया गया हो। यह जानवर खुदाई करने में बहुत ही माहिर होता है और कुछ ही सेकंड में ज़मीन खोदकर उसमें घुस जाता है। यह अक्सर रात में ही शिकार करने निकलता है और दिन में अपने बिल में रहता है। यह बहुत ही शांत और एकांत जगह में रहने वाला जीव है और बहुत ही कम दिखता है। यह अक्सर चींटियां और दीमक खाता है। फैक्ट नंबर नौ, रुकोनोचका आय आय। यह अद्भुत जानवर मेडागास्कर के जंगलों में पाया जाता है। यह बहुत ही अजीब और डरावना दिखता है। इसकी आंखें बड़ी और बाहर निकली हुई होती हैं। इसके बड़े-बड़े कान होते हैं और उंगलियां मुड़ी हुई होती हैं और सिर गंजा होता है। यह किसी दूसरी दुनिया का जानवर लगता है। इस जीव को उस द्वीप के निवासी मनहूस और दूसरे ग्रह का जानवर मानते हैं, इसलिए यह जहाँ भी दिखता है इसे मार दिया जाता है। इसलिए अब यह जानवर प्रायः प्रायः विलुप्त हो चुका है। फैक्ट नंबर आठ, पेंगोलिन। भारत में पाए जाने वाला एक अत्यंत ही दुर्लभ स्तनधारी जीव है पेंगोलिन। अपनी विचित्र बनावट एवं शरीर पर कठोर शल्कों से ढका हुआ यह जानवर डायनासोर जैसा दिखता है। यह बहुत ही शर्मीला जानवर होता है और रेतीले इलाकों में पाया जाता है। यह छोटे कीड़े मकोड़े और चींटियों को खाता है। यह अक्सर रात में ही निकलता है और दिन में किसी अंधेरी सुरंग या बिल में रहता है। यह अक्सर लकड़ियों के पुराने खोखले हिस्सों में अपने शिकार को ढूंढते रहता है। इसे चींटीखोर भी कहा जाता है। इसकी कुछ प्रजातियां अफ्रीका महाद्वीप में भी पाई जाती हैं। इस जानवर को कई अंधविश्वासी लोग तांत्रिक क्रियाओं में भी इस्तेमाल करते हैं।
फैक्ट नंबर सात, प्रोबासिस मंकी। यह एक अजीब शक्ल वाला बंदर होता है, जिसकी नाक लंबी और अजीब सी दिखती है। हिंदी भाषा में इसे सूंड वाला बंदर भी कहा जाता है। यह मुख्य रूप से बोर्नियो के वर्षावनों में पाए जाते हैं। वर्तमान में इनकी केवल दो प्रजातियां ही बची हैं। यह कई रंगों में पाए जाते हैं, लाल, सफ़ेद और ग्रे। इनका आकार लगभग तिरपन सेंटीमीटर होता है और वजन सात किलोग्राम होता है। यह पेड़ों पर 24 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से कूद सकते हैं। आज दुनिया में केवल सात हज़ार के करीब ही प्रोबासिस मंकी बचे हैं। फैक्ट नंबर छः, मलेशियाई तापिर। यह जानवर हाथी की तरह सूंड वाला दिखता है। यह मुख्य रूप से बोर्नियो, दक्षिणी चीन और इंडो चीन के जंगलों में पाए जाते हैं, किंतु यह जानवर आजकल विलुप्ति की कगार पर है। मलेशियाई तापिर एक शाकाहारी जानवर है। यह फल, फूल और पेड़ों के पत्ते खाता है। यह निशाचर जीव है और केवल रात में ही निकलता है और अकेले रहना पसंद करता है। फैक्ट नंबर पाँच, क्लाउड एंटेलोप। क्लाउड एंटेलोप का मतलब है बादलों में रहने वाला जानवर, क्योंकि दुनिया यह मानती है कि यह जानवर बादलों में रहता है। इस जानवर की फ़ोटो इंटरनेट पर बहुत ही तेज़ी से वायरल हुई थी और लोग इसे वाकई में बादलों में रहने वाला जानवर मानने लगे थे। लेकिन आपको यह जानकर हैरानी होगी कि ऐसा कोई जानवर पृथ्वी पर नहीं पाया जाता और यह जानवर असली नहीं है, बल्कि एक कंपनी द्वारा बनाया गया खिलौना है जो एकदम असली जानवर जैसा दिखता है। फैक्ट नंबर चार, स्लो लोरिस। स्लो लोरिस नामक यह जानवर दिखने में बहुत ही प्यारा लगता है। बड़ी बड़ी आंखें और खिलौने जैसी बनावट हर किसी को आकर्षित करती है, लेकिन इसके पास जाने से पहले आपको यह जान लेना ज़रूरी है कि यह सुंदर जानवर वास्तव में बहुत ही खतरनाक दांतों वाला है और अगर यह काट ले तो इसके दांतों का जहर आदमी को मार सकता है। यह मुख्य रूप से दक्षिण पूर्वी एशिया और पश्चिमी इंडोनेशिया में पाया जाता है। यह फल और कीड़े मकोड़े और पक्षियों के अंडे खाना पसंद करता है। वैसे यह खुद एक शर्मीला जानवर है और आसानी से नहीं दिखता है। फैक्ट नंबर तीन, नेक्ड मोल रेट। यह अजीब सा दिखने वाला चूहा पूर्वी अफ्रीका में पाया जाता है। इसकी ऊपरी खाल ऐसी लगती है जैसे इसकी चमड़ी निकाल दी गई हो। इसकी चमड़ी पैदा हुए जानवरों जैसी झुर्री वाली होती है। इसके शरीर पर बाल नहीं होते और दो दांत मुंह के बाहर निकले हुए होते हैं। फैक्ट नंबर दो, इंसानी सिर वाला जानवर। कुछ समय पहले इंटरनेट पर इस जानवर की तस्वीर तेज़ी से वायरल हुई थी और ऐसा दावा किया जा रहा था कि यह अजीब सा एलियन जैसा दिखने वाला जानवर उत्तर प्रदेश के कुशीनगर में कई जगह दिखाई दिया है। वहां की वन विभाग की टीम भी इस जानवर की सच्चाई पता लगाने में लगी हुई थी। इस जानवर का सिर इंसान जैसा है और पूरा शरीर किसी दूसरे जानवर जैसा है। इस तस्वीर ने लोगों में काफ़ी दहशत फैला दी थी और लोग इस जानवर से डरने लगे थे। कई तरह की अफवाहें भी फैली थी, लेकिन क्या आपको पता है यह जानवर असली नहीं बल्कि एक सिलिकॉन डॉल है, जिसे रिबॉर्न डॉल भी कहा जाता है। रिबॉर्न डॉल बनाने का प्रचलन बहुत पुराना है और उन्नीस सौ उनचालीस में शुरू हुआ था और यह डॉल इटली की एक आर्टिस्ट द्वारा बनाई गई है, जो इंटरनेट पर किसी अजीब जानवर के नाम से वायरल हो गई थी। फैक्ट नंबर एक, स्लोथ। स्लोथ एक मध्यम आकार का जानवर है जो अक्सर पेड़ों पर उल्टा लटका रहता है। इसे एक आलसी जानवर भी कहा जाता है क्योंकि यह पूरे दिन में 15-20 घंटे सोता रहता है। यह दुनिया का सबसे धीमी गति से चलने वाला जानवर है। इसकी चलने की स्पीड 0.24 किलोमीटर प्रति घंटे है। यह पेड़ की पत्तियां खाता है। स्लोथ को अपना खाना पचाने में तकरीबन एक महीना लग जाता है। इसकी उम्र 20 से 30 साल के बीच होती है और यह घने जंगलों में पाया जाता है। इसके नाखून लंबे और मुड़े हुए होते हैं, जिससे यह पेड़ों की डालियों पर आसानी से लटका रहता है। दोस्तों, उम्मीद है आपको यह वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा। और आप अगर इसी तरह के अद्भुत रोचक फैक्ट जानना चाहते हैं तो हमारे चैनल Science & Fect को अभी सब्सक्राइब कीजिए। यह वीडियो आपको कैसी लगी वीडियो के नीचे कमेंट करके बताइए और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर कीजिए।